जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। तो India Post GDS चालीस हज़ार आठ सौ नब्बे पदों पर भर्ती होनी है और इसके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप अपने ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे। जी हाँ, ऑनलाइन आवेदन का स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसीजर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं वीडियो में, तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा और आप इस वीडियो को देख के अपने मोबाइल फ़ोन से भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है India Post GDS, ठीक है। आप GDS सर्च करेंगे गूगल में, GDS सर्च करने के बाद आपको पहली वेबसाइट यानी India Post GDS online पे आ जाना है। आप जैसे ही यहाँ पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर आप लोगों के सामने जो है ऑनलाइन फॉर्म का जो प्रोसीजर है वो शुरू है, जो कि सत्रह तारीख तक आप इसके ऑनलाइन जो आवेदन है वो कर सकते हैं, ठीक है। यानी आप लोगों को अगर बताएं तो ये आप लोगों का सत्ताईस से लेकर, ठीक है, सोलह फरवरी तक आप इसके आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद Apply online करना है, पेमेंट करना है, ठीक है। उसके बाद बाकी जो डिटेल्स है वो भरना है। देखिए तो यहाँ पर आप वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख पा रहे हो कि स्टेप वन रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये पेज आ चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर करना है, ठीक है। मोबाइल नंबर यहाँ पर आप डालेंगे, इस पर ओ टी पी आएगा। देखिए याद रखिएगा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी सही डालिएगा, ठीक है। इस पर ओ टी पी आएगा दोनों पे। उसके बाद यहाँ पर आपका जो है नाम यहाँ पर डालना है, ठीक है। जो भी आपका नाम है वो यहाँ पर आप इंटर करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर राहुल डालूंगा, ठीक है, जो कि दसवीं की मार्कशीट के अनुसार जो चीज़ें है वो यहाँ पर आप डालेंगे, ठीक है। वो यहाँ पर इस तरीके से भर लेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, जो भी आप लोगों के यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए जेंडर सेलेक्ट करना है आप लोगों को, जो भी है मेल है फीमेल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखते हैं सातवें में आपको कम्युनिटी सिलेक्ट करना है, जो भी कम्युनिटी है वो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। सर्कल सेलेक्ट करेंगे, जो भी है आपका स्टेट यहाँ पर आएगा, ठीक है। जैसे कि मैं मध्य प्रदेश सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए ये आप लोगों का आपने कब जो है दसवीं पास किया है वो यहाँ पर आप जो है, ठीक है, मैं बताएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि सेकेंडरी स्कूल यहाँ पर बोला है, तो यहाँ पर आप लोगों को उसका साल जो है यहाँ पर देना है कि आपने इसको कब पास किया है। तो मैं यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक कैप्चा जो दिया हुआ है, ये कैप्चा जो है आप लोगों को इसमें यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। ये सारा प्रोसीजर मैं करता हूँ और फिर मैं आप लोगों को आगे का स्टेप्स बताता हूँ। अब यहाँ पर आप जो मोबाइल नंबर डालेंगे है ना, उसको आपको वेरीफाई करना होगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने आ जाएगा कि वेरीफाई है ना, वैलिडेट सक्सेसफुली और ईमेल वैलिडेट सक्सेसफुली करके आपको दोनों को वेरीफाई कर लेना है। अपना नाम आपने डाल दिया, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, जेंडर, ठीक है, उसके बाद आपकी कैटेगरी, आपका सर्कल है ना, कब आपने दसवीं पास किया, वो सारी डिटेल आपने यहाँ पर डाल दी है। अब यहाँ पर आप लोगों को जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब सबमिट पे मैं क्लिक करता हूँ और ये जो है अगला जो स्टेप है वो यहाँ पर आ जाएगा। अब ये सारी डिटेल देखिए, इन्होंने बोला है first stage of registration complete, ठीक है, please continue filling the details for registration, ठीक है। अब ये पहली स्टेज कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर नीचे आप लोगों को आना है। देखिए अब यहाँ पर क्या करना है, आपका आधार नंबर आपको डालना है। दसवें पॉइंट में देखिए, दसवें पॉइंट में अपना आधार नंबर डालना है। फिर वहाँ से फिर आप लोगों को जो है पर्सन एबिलिटी सॉरी एलिजिबिलिटी जो है आप लोगों को करनी है, ठीक है, यहाँ पर आपको एस करना है, है ना, सॉरी यस या नो करना है अगर आप है, ठीक है। अगर आपने अगर कोई जॉब, आप जॉब में है तो आप उसको जो है कैटेगरी वाइज डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नो करूँगा क्योंकि मैं कोई जॉब में नहीं हूँ। उसके साथ अगर यहाँ से आप बारहवीं पॉइंट में आते हैं तो यहाँ पर आपका जो है लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करना है कि आपने जो है जो दसवीं पास किया है वो किस लैंग्वेज में किया है, उसको ओके कर देते हैं। उसके बाद जो एम्प्लॉय, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखें तो वेदर एम्प्लॉयड अगर आप है तो यहाँ पर एस करेंगे, अन्यथा इसको नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को फ़ोटो अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए ये फ़ोटो आपको अपलोड करना है पचास से दो सौ के बी के बीच और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है। तो ये प्रोसीजर करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आप जो फ़ोटो अपलोड करेंगे वो तीन महीने से अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए, ये याद रखिएगा। मैंने सिर्फ फॉर्म भरने के लिए इसे अपलोड किया हुआ है। यहाँ से सिग्नेचर अपलोड कर दिया है, यहाँ से आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपकी डिटेल आ चुकी है, डिटेल तो देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप डिटेल अगर सही है तो आप इसको क्लिक करेंगे, है ना, डिक्लेरेशन पे, और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद अगला जो स्टेप है, देखिए यहाँ पर आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है, ठीक है। यहाँ से आप इसका रजिस्ट्रेशन नंबर को आप जो है नोट डाउन कर लेंगे और कंटिन्यू अप्लाई पर यहाँ पर आप जो है क्लिक कर देंगे। अब मैं कंटिन्यू अप्लाई पर क्लिक करता हूँ, आगे का प्रोसेस। अब यहाँ से आप लोगों को जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपने डाल दिया, अपना सर्कल सेलेक्ट करना है जो आपने डाला था, जैसे मैंने मध्य प्रदेश डाला था, सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ठीक है, जो आपने मोबाइल नंबर पे दिया था उस पर वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है, ये कैप्चा यहाँ पर आपको इंटर करना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अगला पेज आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म का होगा। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको एड्रेस डिटेल डालना है, ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों का परमानेंट और प्रेजेंट, ठीक है, यानी आप लोग जो है प्रेजेंट में कहाँ रहते हैं और परमानेंट एड्रेस कहाँ लगता है। अगर सेम है तो आप सेम डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप आएंगे क्वालिफिकेशन डिटेल, यहाँ पर दसवीं, देखिए यहाँ पर आप बोर्ड सिलेक्ट करेंगे जो भी आपने जो है किया है। अगर यहाँ पर आपने जो है मध्य प्रदेश से किया तो आप मध्य प्रदेश, यूपी से किया तो यूपी से, ठीक है, जहाँ से भी आपने किया है वो यहाँ से आप जो है सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो है आप लोग जो है यहाँ पर रिजल्ट टाइप पर सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को जो है बताता हूँ, जैसे कि देखिए यहाँ पर रिजल्ट टाइप आएगा, जैसे आप यहाँ पर बोर्ड सिलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को टोटल नंबर डालना है। देखिए जैसे कि अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आपने मध्य प्रदेश सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पर मार्क्स आएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को मार्क्स डालना है और ये एड सब्जेक्ट करना है। जो जो आपके सब्जेक्ट यहाँ पर नहीं दिख रहे वो आपको ऐड करना है, जैसे हिंदी, ठीक है, ये यहाँ पर उर्दू वाला है तो उर्दू में यहाँ पर नहीं था, ठीक है, तो आप इसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो है अपने जो नंबर है सौ में से कितने आए वो यहाँ पर आप लोगों को डालना है। अब यहाँ पर मैंने डिटेल डाल दिया है, ठीक है। यहाँ पर आपको एड्रेस, परमानेंट एड्रेस डालना है। उसके बाद यहाँ पर अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है जो भी है, है ना। उसके बाद यहाँ पर आप जो है मार्क्स पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप सारे नंबर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप जो है सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे।
जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने अगला पेज आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आप लोगों को जो है आपका सर्कल देगा, यहाँ से आप जो है अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ से आप फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बालाघाट डिवीज़न सर्च किया हूँ। अब यहाँ पर देखिए इसकी पोस्ट यहाँ पर आ जाएगी। पोस्ट प्रेफरेंस कैसे भरना है, यहाँ पर आप लोगों का डिवीज़न दिया हुआ है, ठीक है, उसमें आप लोगों का ऑफिस का नाम दिया हुआ है, उसके बाद पोस्ट का नाम दिया हुआ है और यहाँ पर आपकी प्रेफरेंस दी है, ठीक है। तो G D S, B P M, A B P M, यहाँ की सैलरी वगैरह सब दिया हुआ है। तो यहाँ से जो है आप अपना जहाँ से फॉर्म फॉर्म भरना चाहते हैं, एक दो तीन यहाँ पर सब दिया हुआ है, इसमें आप जो है कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप एक देना चाहते हैं तो आप इस पर एक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर दो करेंगे, इसके बाद यहाँ पर तीन करेंगे, ऐसे बीस पोस्ट आप भर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर बात करें आपको वैकेंसी देखना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप वैकेंसी डिवीजन वाइज देख सकते हैं। उसके बाद सर्कल यहाँ पर आपके ऑलरेडी आ जाएगा, डिवीज़न आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को डिक्लेरेशन पर क्लिक करना है, डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे, है ना। यहाँ से हो चुका है ये, आप प्रेफरेंस भी हमने चुन लिया है। उसके बाद आप नीचे देखिए यहाँ पर अगर कोई होगा तो यहाँ पर बता देगा किस तरीके से यहाँ पर कुछ छूटा होगा तो, ठीक है, उसको आप चेकआउट कर लीजिएगा अगर यहाँ पर कुछ छूटा है तो। मैं यहाँ पर देख लेता हूँ चेक करके और आगे बढ़ता हूँ। अब यहाँ से मैंने आगे बढ़ गया है। अब यहाँ पर देखिए ये आपका जो आ गया रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर, नाम, ठीक है, और ये पेमेंट आ गया है। अब यहाँ से क्या करना है, मेक पेमेंट पे क्लिक आप लोगों को कर देना है। जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को सौ रुपये पेमेंट जो है करना होगा। देखिए ये प्रोसीजर हो रहा है और प्रोसेस करने के बाद यहाँ पर देखिए ये आप लोगों के सामने आ गया। अब यहाँ से U P I Q R से आप देना चाहते हैं तो यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है, या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से किसी भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे यूपीआई से आप करें, फ़ोनपे में, फ़ोनपे में करना है तो फ़ोनपे पे क्लिक किए, ठीक है, उसका यहाँ पर जो है डाल दीजिएगा जो भी आप लोगों को यूपीआई आईडी है। उसके बाद मेक पेमेंट पे आप क्लिक कर देंगे और या फिर आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो कार्ड नंबर, ठीक है, एक्सपायरी डेट वगैरह सारी डिटेल यहाँ पर डाल के आप इस पेमेंट को कर सकते हैं। ये था पूरा प्रोसीजर। पेमेंट आप लोग का हो जाएगा, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा, इसके बाद कोई प्रोसीजर नहीं है, ठीक है। कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।